हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। तो दोस्तों इस सेशन को भी हम आगे बढ़ाते हैं। लास्ट क्लास की तरह इस क्लास में भी बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं, तो भाई आप सभी इस वीडियो के साथ बने रहें। तो पहले आपके सामने जो क्वेश्चन है कि हरियाणा का मेव औद्योगिक स्टेट की स्थापना हरियाणा में कब हुई। दोस्तों दो तरीके से ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। एक तो ये पूछा गया था कि रोज का उद्योग स्टेट कहाँ पर है, तो सोहना मार्ग पर है। कहाँ पर है? सोहना, गुरुग्राम या मेवात मार्ग पर है। आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पुट हुआ है। दूसरा आपसे ये पूछ सकता है कि हरियाणा का मेव औद्योगिक स्टेट की स्थापना हरियाणा में कब हुई, तो इसका जो राइट बनेगा उन्नीस सौ सतासी, तो यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर दो, इसमें हमने केवल वही आपके ऑप्शन डाले हैं जो यानी कि बन सकते हैं। हरियाणा में आर्द्र संरक्षण भूमि अधिकरण के तहत किस को आर्द्रता भूमि की मान्यता दी गई है, तो ये 2000 यानी कि 21 के अकॉर्डिंग हम आपको बता रहे हैं, तो इनको शामिल किया गया। एक तो आपका भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य रहेगा, ये आर्द्रता के लिए प्रसिद्ध है, इसे मान्यता दी गई है रामसर साइट के अनुसार हम आपको बता रहे हैं, या फिर रामसर टैग के अनुसार। दूसरा सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य है जो कि आपका राष्ट्रीय है, यानी कि दो ही है राष्ट्रीय हरियाणा में, एक आपका कालेश्वर है, एक आपका सुल्तानपुर है। कालेश्वर आपका यमुनानगर रहेगा और सुल्तानपुर आपका गुरुग्राम में है, तो ये आपको ध्यान रखना है, इन दोनों को शामिल किया गया है। तो दो क्वेश्चन यहाँ से आपके ये बन सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, थोड़ी सी लैंग्वेज बड़ी है लेकिन समझने की कोशिश करें, प्रयास करें, एक अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम में पुट हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा हरियाणा औद्योगिक नीति दो हज़ार पंद्रह का प्रावधान नहीं है, तो इनमें से कौन सा नहीं रहेगा? खाद्य प्रसंस्करण उद्योग खोलना ये शामिल है इसमें, दस लाख रोजगार सृजित करना इसको भी शामिल किया गया है, और सात सौ लघु पैमाना उद्योग इकाई इसको भी शामिल किया गया है। इनमें से कौन सा नहीं है, हम आपसे ये पूछ रहे हैं इनमें से कौन सा नहीं है, तो आपका अंबाला और पंचकुला में औद्योगिक टाउनशिप खोलना, तो ये नहीं बनेगा, तो इसका जो राइट बनेगा तो सी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा जिला हरियाणा का यानी कि किसी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता, तो इनमें से कौन सा रहेगा जो साझा नहीं करता है, तो इसका जो राइट बन जाएगा कौन सा रहेगा? चरखी दादरी, तो यानी कि सी बिल्कुल इसका राइट बनेगा। और एक और है आपका कौन सा, चरखी दादरी के साथ, तो आप हमें मैसेज करके ज़रूर बताएं। दो हैं फिलहाल, अगर हम देखें तो इसका जो राइट बनेगा तो सी बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पाँच एक अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा है और एग्जाम में पूछा गया और आगे भी बन सकता है, तो देख लेते हैं भाई साथ के साथ। निम्नलिखित में से कौन सा हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण हुड्डा का मुख्य कार्य नहीं है, इनमें से कौन सा नहीं है, बाकी तीन है, आपको ध्यान रखना भाई, ठीक है। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हमें अच्छे लेवल के क्वेश्चन चाहिए तो आप इस नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। यहाँ से आपको एक हज़ार क्वेश्चन Haryana_GK के अच्छे लेवल के और साथ में 2021 की करंट अफेयर और साथ में एग्रीकल्चर एनिमल के प्रैक्टिस सेट, तो ये सब कुछ आपको केवल उनासी रुपये में मिल जाएंगे। यहाँ से आपको व्हाट्सअप करना है, जो भी आगे आपको करना है ज्वाइन करने के लिए वो हम आपको समझाएंगे। इस नंबर पर आपको पहले व्हाट्सअप करना है। और आप चाहते हैं कि हमें ग्राम सचिव पटवारी कैनाल पटवारी के नोट्स भी चाहिए तो ये भी और ये भी, यानी कि टोटल आपको निन्यानवे रुपये पे करना है। और अगर आप चाहते हैं कि हमें केवल यही चाहिए, निन्यानवे वाला नहीं चाहिए, तो आप उनासी रुपये पे करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसका जो राइट बनेगा, इनमें से कौन सा मुख्य कार्य नहीं है, तो ये संपत्ति कार्य की वसूली करना, तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और ये 1977 में स्थापना हुई थी इसकी, तो ये भी ध्यान रखना एक अच्छा काम है। और संपत्ति की जो वसूली करना है ये नगर निगम और नगर परिषद का कार्य होता है भाई, ठीक है, तो ध्यान रखना इस बात का। हरियाणा का कौन सा शहर सबसे बड़ा वैज्ञानिक उपकरण का केंद्र है? इसे हरियाणा की विज्ञान नगरी भी कहते हैं, क्योंकि हमने कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा है। तो इसका जो राइट बनेगा अंबाला है। कौन सा है? अंबाला है, तो ध्यान रखना। और अंबाला में ही चंद्रयान के उपकरण बनाए जाते हैं, जबकि मंगलयान के उपकरण आपके फरीदाबाद में बनते हैं। तो इसका जो राइट बनेगा बी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से किस जिले में हरियाणा में कपास का उत्पादन नहीं होता? अब मैं आपको एक और बात बोल रहा हूँ, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बना है और मैं कह सकता हूँ सारे क्वेश्चन जो लास्ट एग्जाम में बने हैं हमने वही उठाए हैं। अगर आप चाहते कि हमें वही क्वेश्चन चाहिए सभी लगभग, तो हमने 26 या 27 कुछ ऐसे करके हमने वीडियो डालनी है भाई, ठीक है। अपने चैनल पर प्लेलिस्ट में आपको अलग से सीरीज मिलेगी, MCQ के नाम से मिलेगी, वहाँ से आप सारी क्लास जरूर देख सकते हैं, क्योंकि उनमें सिलेक्टेड वही क्वेश्चन है जो लास्ट एग्जाम में बने हैं। तो निम्नलिखित में से किस जिले में हरियाणा में कपास का उत्पादन नहीं होता? तो इसका जो राइट बनेगा मेवात रहेगा या फिर नूह भी हम कह सकते हैं। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। हरियाणा के लूर नृत्य के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो आपको इसमें से बताना है कौन सा सत्य रहेगा। तो चार ऑप्शन आपके पास में है, देख लेते हैं साथ के साथ। इसका जो राइट बनेगा इनमें से कौन सा सत्य है? यह नृत्य पुरुषों के द्वारा चांदनी रात में बाहर किया जाता है, तो इसमें तो पुरुषों का कोई मतलब ही नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। यह नृत्य जुलूस के साथ होता है, तो ये भी गलत रहेगा। यह नृत्य घेरे के भीतर जोड़ों में किया जाता है, तो ये भी गलत है। तो ये बांगर का प्रसिद्ध नृत्य रहेगा और इसमें जो महिलाएं हैं वो भाग लेती हैं और गीतों के माध्यम से यानी कि एक दूसरे से क्वेश्चन करती हैं नाचने के साथ साथ, तो ध्यान रखना। वैसे ये जींद जिले का काफ़ी प्रसिद्ध है और इसके अकॉर्डिंग इसका जो राइट है ये बांगर का प्रसिद्ध नृत्य रहेगा, तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। दादूपुर नलवी नहर सिंचाई परियोजना से निम्नलिखित में से किस स्थान पर सिंचाई होती है? तो इसका जो राइट बनेगा किस स्थान पर सिंचाई नहीं होती है, इसमें यह पूछा गया नहीं होती है। बाकी कुरुक्षेत्र में होती है, यमुनानगर में भी होती है, अंबाला भी, और जबकि पंचकुला में इसका कोई संबंध नहीं है, तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा।
भारत के पर्यावरण न्यायालय के द्वारा निम्नलिखित में से किसी परिस्थिति संवेदनशील क्षेत्र के रूप में नामित नहीं किया गया, तो किसको नहीं किया गया, बाकी तीन को किया गया है। तो इसका जो राइट बनेगा खोल ही रेतन वन्य जीव अभ्यारण्य, और ये आपका कहाँ पर है, पंचकुला में है भाई, ठीक है। आगे देखते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग टू हरियाणा में निम्नलिखित में से कहाँ से गुजरता है? तो इसका जो राइट बनेगा तो ये आपका फरीदाबाद से जाता है, यानी कि दिल्ली के पास से, यानी कि फरीदाबाद, फिर फरीदाबाद से आपका पलवल से होता हुआ यानी कि होडल से, उसके बाद ये यूपी में इसकी एंट्री हो जाती है और इसे 44 के नाम से जानते हैं, और कई बार आपको 19 के नाम से भी मिलेगा, जबकि 44 इसका यानी कि 44 यानी ए और टू को 44 कर दिया गया है। और अभी तक ऐसे क्वेश्चन वैसे एग्जाम में बने नहीं है, पुराना वाला ही पूछता है तो टू ही रहेगा, ये भी आपको ध्यान रखना। अगर टू नहीं है तो 44 भी आपको मिल सकता है या फिर 19 ए भी आ सकता है। तो इसका जो राइट बनेगा तो डी बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी हरियाणा से होकर नहीं बहती? तो घग्गर बहती है, दोहन भी बहती है, साही भी है, जबकि महानदी का संबंध नहीं है, तो ये आपकी उड़ीसा में बहती है, तो ध्यान रखना, तो सी इसका सही बन जाएगा। गुप्तकालीन सिक्के हरियाणा में कहाँ से प्राप्त हुए? तो इसका जो राइट बनेगा, गुप्तकालीन सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए? तो मीठाथल, मीठाथल आपका कहाँ पर है? भिवानी में है, तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, हरियाणा में गौ संरक्षण एवं गौ संवर्धन नियम कब लागू किया गया? तो ये 2015 में लागू किया गया है, और कब की बात है तो ये भी देख लेते हैं साथ के साथ, 19 नवंबर 2015 को नियमित रूप से लागू कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर 15, जबकि छोटा क्वेश्चन है, देख लेते हैं साथ के साथ, हरियाणा में पशुधन विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई? 2007-8, यानी पंचकुला में इसका मुख्यालय रहेगा, तो ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 16 आपके सामने है, लाला लाजपत राय का सामाजिक और राजनीतिक गतिविधियों का प्रमुख केंद्र कौन सा स्थान था? तो इसका जो राइट बनेगा हिसार रहेगा। कौन सा रहेगा? हिसार रहेगा। और आर्य समाज की बागडोर इसी के हाथ में थी, तो आपको ध्यान रखना है, तो ये क्वेश्चन भी यहाँ से बन सकता है। और आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती के द्वारा की गई, पहले अठारह सौ पचहत्तर में पूरे देश की अगर हम बात करें, और हरियाणा में 1800 यानी कि हम कह सकते हैं 80 में, ठीक है ना, कब हुई है? 1880 में। और उनसे पहले उन्होंने गौशाला खोली थी 1878 में, 24 दिसंबर 1878। कहाँ पर गौशाला खोली सबसे पहले? हरियाणा में, रेवाड़ी में। और इसके लगभग यानी कि एक साल बाद हम कह सकते हैं यानी कि लगभग 1880 में आर्य समाज की स्थापना हुई रेवाड़ी में। तो इसका जो राइट बनेगा बिल्कुल सही आंसर डी रहेगा। हरियाणा में उन्नीस सौ निन्यानवे किसी बैराज की जगह हथनीकुंड बैराज ने ले ली, तो इसका जो राइट बनेगा ताजे वाला, तो बी बिल्कुल इसका राइट रहेगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो इसे लाइक और शेयर कर देना, और जो नए साथी चैनल को सब्सक्राइब एक बार जरूर करें। मौर्यकालीन स्तूप और अवशेष हरियाणा में कहां से प्राप्त हैं? इसका जो राइट आंसर माना गया है फतेहाबाद माना गया है, तो ध्यान रखना इसका डी रहेगा। हरियाणा में राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र कहां पर है? तो ये तो हमने अभी लास्ट वीडियो में कंप्लीट किया था क्वेश्चन, यानी कि 7 जनवरी 1986 को इसकी स्थापना हुई है, और कहां पर है आपका हिसार रहेगा, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट बन जाएगा आंसर बिल्कुल। बीसवां क्वेश्चन, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किस राजा को पराजित किया? तो इसका जो राइट बनेगा, प्रथम युद्ध की बात हो रही है 1526, तो इब्राहिम लोदी हो जाएगा इसका राइट आंसर बनेगा।
वर्तमान हरियाणा में कितने वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा आठ है भाई। कितने हैं? आठ हो जाएंगे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, एक अच्छा क्वेश्चन है बिल्कुल। हरियाणा में गुलाम वंश का प्रथम प्रमुख शासक कौन था? तो हरियाणा में गुलाम वंश का प्रथम प्रमुख शासक कौन रहेगा? कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक। तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और रजिया सुल्तान का मकबरा कैथल में है, ठीक है, इसका संबंध कहाँ से है? कैथल से है। और एशिया की पहली महिला शासक बनी है, तो डी इसका राइट नहीं रहेगा आंसर, वैसे राइट आंसर बी है इसका। हरियाणा के गुरुग्राम में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो ध्यान रखना ये चारों आए हैं एग्जाम में, इसलिए हम आपको बोल रहे हैं। तो इसका जो राइट बनेगा स्लेट बन जाएगा। कौन सा बन जाएगा? स्लेट बन जाएगा। तो बी बिल्कुल इसका राइट रहेगा। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी जीतगढ़ के पास मेवात की पहाड़ियों से निकलती है? तो इसका जो राइट बनेगा कौन सी नदी निकलती है? साहिबी नदी निकलती है। तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा करनाल में है, 1955 में इसकी स्थापना हुई है। तो दोस्तों एक छोटा सा प्रयास और एक अच्छा प्रयास हमने अपनी तरफ से किया आप सभी के लिए, और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।